इंदौर के दाना द्वारिका पुरिशेत्र में पैसों के लेंदेन को लेकर चाकू मारने की घटना सामने आई है जिसमें एक किनर और उसकी मां कमभी रूप से घायल हुए है इंदौर के दाना द्वारिका पुरिशेत्र में पैसों के लेंदेन को लेकर चाकू बाजी की घटना सामने आई है द्वारिका पुरिशेत्र में रहने वाले किनर गुंजन ने अपने साथी संतोष को कुछ पैसे उदार दिये थे और गुंजन ने अपने साथी संतोष से पुलस अभी भी आरोपी संतोष की तलाश कर रही है। तो उसी पर से लड़ाई जगड़ा हुआ तो चाकु मार दिया दोनों को। किनर गुंजन है उसको भी चाकु मारा था गर्दन को और उसकी मा को पीठ को। नई अभी फरार हो गया घर पतला लगा हैं भी भग गया है। यह दस भी से जार रुपे का था ज़्यादा कर नहीं है। नहीं पुराना रिकार्ड नहीं है। उसी का गुंजन का ही दोस्त है। तेन साथ में, तेन साथ तेन साथ तेन साथ तेन साथ चौवी सपांग सचह। देनेटिजन नीवस से सिर्पोर्टर साजित खान की रिपोर्ट।